दोस्तों, सर्दियों का मौसम आ चुका है और मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेके आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो हमारे घरों में जो हम room heater या फिर Cooking Heater यूज़ करते हैं, खाना पकाने वाला Heater यूज़ करते हैं, जो कि 1000 वाट, 1500 वाट, 2000 वाट इन रेटिंग में आते हैं। दोस्तों, इन तीनों ही Heater का आज की इस वीडियो में हम बिजली का बिल निकालने वाले हैं। दोस्तों, जब भी हम इन Heater को घरों में यूज़ करते हैं तो हमारे एक दिमाग में एक क्वेश्चन जरूर आता है कि इनका बिजली का बिल कितना आएगा। तो दोस्तों, इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए हम आपके लिए ये एक वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम तीनों ही Heater का एक महीने का Electricity Bill निकालने वाले हैं। तो दोस्तों, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 1000 वाट, 1500 वाट और 2000 वाट, ये जो हमारे पास सबसे ज़्यादा घरों में यूज़ होने वाले Heater हैं वो 1000 वाट, 1500 वाट और 2000 वाट के Heater होते हैं। इन तीनों Heater का दोस्तों आज हम Electricity Bill निकालने वाले हैं। तो दोस्तों, बिजली का बिल निकालने के लिए जो दोस्तों हमारा फॉर्मूला होता है वह होता है के डब्ल्यू एच, के डब्ल्यू एच यानी कि किलो वाट आवर। वाट दोस्तों हमारे पास दिया है 1000 वाट, 1500 वाट और 2000 वाट। तो दोस्तों, सबसे पहले हम वाट को किलो वाट में चेंज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम 1000 वाट का Electricity Bill निकालने वाले हैं। तो 1000 वाट है हमारे पास, तो इसे हम किलो वाट में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, इसे 1000 से डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा 1 किलो वाट, 1 किलो वाट आ जाएगा। इसी तरह से दोस्तों इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा 1.5 किलो वाट और यहाँ पे आएगा दोस्तों 2 किलो वाट। अब हम H देखते हैं, यानी कि आवर, यानी कि हम हमारे Heater को एक दिन में कितने घंटे चलाते हैं। तो मान लीजिए दोस्तों हम हमारे जो room heater है या फिर खाना बनाने वाले Heater हैं, हम इन्हें एक दिन में 8 घंटे यूज़ करते हैं। और हमारी यूनिट या दोस्तों K W H, K W H unit और के डब्ल्यू एच दोनों दोस्तों एक ही बात होती है, इन्हें हम यूनिट भी बोल सकते हैं और के डब्ल्यू एच भी बोल सकते हैं। एक दिन में मान लीजिए हम हमारे Heater को कितने घंटे चलाते हैं, 8 घंटे चलाते हैं। तो के डब्ल्यू एच में चेंज करने के लिए इसे हम क्या करेंगे, इंटू एच यानी कि 8 घंटे से 8 से डिवाइड कर देंगे तो दोस्तों हमारा क्या आएगा, 8 के डब्ल्यू एच। ये दोस्तों हमारी एक दिन की यूनिट आ गई है, यानी कि एक दिन में हमारा जो 1000 वाट का Heater है वह 8 यूनिट की कंजप्शन करता है या फिर 8 के डब्ल्यू एच लेता है दोस्तों। और 30 दिन में कितनी यूनिट लेगा दोस्तों, 30 इंटू आठ यानी कि 240 के डब्ल्यू एच। यानी कि दोस्तों हमारा जो 1000 वाट का Heater है वह एक महीने में 240 यूनिट की कंजप्शन करता है। और एक यूनिट का प्राइस कितना है, एक यूनिट का प्राइस है दोस्तों मान लीजिए 8 रुपये। तो हमारी जो 240 यूनिट है एक महीने में जो इसने कंजप्शन की है उसकी, उसका बिल कितना आएगा, 240 इंटू आठ बराबर, जब हम इन्हें मल्टीप्लाई करते हैं तो दोस्तों हमारी वैल्यू आती है 1920 रुपये।
यानी कि दोस्तों जो हमारा एक किलो वाट यानी कि एक हज़ार वाट का Heater है वह एक महीने में उन्नीस सौ बीस रुपये की बिजली खपत करता है। अब हम पंद्रह सौ वाट के लिए निकाल लेते हैं। दोस्तों ये देखिए यहाँ पे हमारे पास के डब्ल्यू कितना था, वन पॉइंट फाइव के डब्ल्यू था। इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे एट से, यानी कि आवर कितना है हमारा आठ। जब इसे हम मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आएगा दोस्तों बारह के डब्ल्यू एच, यानी कि एक दिन में हमारा जो पंद्रह सौ वाट का Heater है उसे जब हम आठ घंटे चलाते हैं तो वह एक दिन में बारह यूनिट खर्च करता है। ये हमारी एक दिन की यूनिट खर्च आ गई बारह के डब्ल्यू एच। तो तीस दिन में कितनी करेगा, तीस इंटू बारह, बारह तिया छत्तीस, यानी कि तीन सौ साठ यूनिट खर्च करेगा दोस्तों, तीन सौ साठ यूनिट या के डब्ल्यू एच। एक यूनिट का खर्च कितना है, यहाँ पे हमने बताया था एक यूनिट का खर्च कितना है आठ रुपये। तो हमारी एक महीने में कितनी यूनिट है तीन सौ साठ, तो तीन सौ साठ इंटू आठ, एक यूनिट का प्राइस आठ रुपये है। जब हम इन्हें आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो दोस्तों हमारी वैल्यू आती है अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये। यानी कि दोस्तों जो हमारा पंद्रह सौ वाट का Heater है वह एक दिन में बारह यूनिट खर्च करता है और एक महीने में तीन सौ साठ यूनिट खर्च करता है। और तीन सौ साठ यूनिट के अकॉर्डिंग हमारा जो एक महीने का बिजली का बिल आएगा वह आएगा अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये का। ठीक है दोस्तों, और अब हम दो हज़ार वाट का देख लेते हैं। दो हज़ार वाट का जो हमारा Heater है उसका Electricity Bill कितना आता है, तो के डब्ल्यू कितना है हमारा दो के डब्ल्यू, एक दिन में कितने घंटे चलाते हैं हम, इंटू आठ करेंगे यहाँ पे तो आएगा हमारा ये सोलह के डब्ल्यू एच, या हम इसे यूनिट भी बोल सकते हैं। यानी कि हमारा जो दो हज़ार वाट का Heater है वह एक दिन में सोलह यूनिट खर्च करता है। तो तीस दिन में कितनी यूनिट खर्च करेगा, तीस दिन में कितनी यूनिट खर्च करेगा, तीस इंटू सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि चार सौ अस्सी यूनिट खर्च करेगा एक महीने में। और एक यूनिट का प्राइस कितना है आठ रुपये, तो चार सौ अस्सी यूनिट का प्राइस कितना होगा, चार सौ अस्सी इंटू आठ इज इक्वल टू अठतीस सौ चालीस रुपये। यानी कि दोस्तों जो हमारा दो हज़ार वाट का Heater है जब हम उसे एक दिन में आठ घंटे चलाते हैं तो वह एक दिन में सोलह यूनिट खर्च करता है और एक महीने में चार सौ अस्सी यूनिट खर्च करता है। और चार सौ अस्सी यूनिट के अकॉर्डिंग एक महीने का बिजली का बिल अठतीस सौ चालीस रुपये आता है दोस्तों। तो दोस्तों देखा आपने, जो हमारा एक हज़ार वाट का Heater था उसका एक महीने का बिल था उन्नीस सौ बीस रुपये, और जो पंद्रह सौ वाट का Heater था उसका बिजली का बिल एक महीने का था अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये, और जो दो हज़ार वाट का Heater था, room heater मान लीजिए या जो हमारा खाना पकाने वाला Heater होता है वह मान लीजिए, उसका एक महीने का बिल था अठतीस सौ चालीस रुपये। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपने किसी भी Heater का बिजली का बिल आसानी से निकाल सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं आपको आज की यह वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक पर वीडियो लाता रहता हूं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।